नमस्कार, मैं हूं स्कंदिता और आप देख रहे हैं Instafeed. uttar pradesh में विधानसभा चुनाव को लेकर तैयारियां जोरों से चल रही हैं। सभी पॉलिटिकल नेता अपनी कमर कस चुके हैं और तैयारियों में लगे हुए हैं। इस बीच हम आ चुके हैं लखनऊ में जायजा लेने के लिए कि क्या चुनावी माहौल बना हुआ है और आज हमारे साथ मौजूद हैं महानगर के अध्यक्ष सुशील दीक्षित जी। सबसे पहले तो स्वागत करना चाहेंगे सर आपका और जानना चाहेंगे कि आप महानगर अध्यक्ष हैं समाजवादी पार्टी से, क्या-क्या समस्याएं आपको नगर में देखने को मिलती हैं, लोगों को किस-किस तरीके की प्रॉब्लम्स होती हैं?
जिस तरीके से पिछले लगभग पाँच वर्षों से कि भारतीय जनता पार्टी की भ्रष्ट और जालिम सरकार प्रदेश में चल रही है, कहीं पर कोई विकास का काम नहीं हुआ, किसी को रोजगार नहीं दे पाए, सिवाय झूठ बोलने के अलावा इनके पास कोई काम नहीं है। हमारे लखनऊ में पिछले पाँच वर्षों में कहीं पर कोई विकास का काम नहीं हुआ है। सर्वप्रथम जब इनकी सरकार बनी थी तो इन्होंने कहा था गड्ढा युक्त सड़कें बनाएंगे, लेकिन आज भी पूरे लखनऊ में आप चले जाइए, तमाम गड्ढों से भरी सड़कें यहाँ पर मिलेंगी आपको। कहीं कोई विकास का काम नहीं हुआ, बेरोजगार को रोजगार नहीं मिला, किसानों की समस्या आपके सामने है, महिलाओं के साथ कितने बलात्कार हुए पूरे प्रदेश में सारे लोगों ने देखा, कोरोना काल की जो गति थी वो भी लोगों ने देखा, तमाम लोग इलाज के अभाव में मर गए। तमाम ऐसे मुद्दे हैं, अगर गिनाने लगेंगे तो कई घंटे बीत जाएंगे।
अ, महानगर अध्यक्ष हैं आप, हम आपसे जानना चाहेंगे कोरोना के टाइम पे जो हालात बने हुए थे उस वक्त क्या हालात थे और किस तरीके से आपको लगता है कि सरकार ने मदद की या फिर समाजवादी के लोगों ने, अ, जो आम जनता है उनकी क्या किस तरीके से मदद की?
कोरोना काल के समय में पूरे लखनऊ में भगदड़ मची हुई थी, दहशत का माहौल था, कोरोना से पीड़ित मरीजों को इलाज नहीं मिल पा रहा था, इंजेक्शन और ऑक्सीजन के अभाव में डेली मौतें हो रही थी। समाजवादी पार्टी के नेता और कार्यकर्ताओं के द्वारा जितना बन सका उन लोगों ने जनता के बीच जाकर मदद करने का काम किया, लेकिन सरकार के द्वारा इलाज में लापरवाही की वजह से लखनऊ में सैकड़ों लोगों की जानें गई हैं।
महानगर अध्यक्ष के तौर पर आप इतने साल इतने साल से नियुक्त हैं, क्या कुछ विकास आपने जनता के लिए कराए हैं और नगर के लिए?
दो हज़ार बारह से सत्रह के बीच में जब राष्ट्रीय अध्यक्ष जी मुख्यमंत्री हुआ करते थे, पचास वर्षों में जितना विकास नहीं हुआ था उतना विकास लखनऊ में करने का काम किया था। चाहे वो मेट्रो हो, चाहे वो कैंसर हॉस्पिटल हो, चाहे वो सड़कें ही क्यों ना हो, एक एक विधानसभा में सौ सौ डेढ़ डेढ़ सौ करोड़ रुपए का विकास काम किया गया था। पांचों विधानसभाओं में सड़कें चमाचम हो गई थी। आज आप पश्चिम विधानसभा में चले जाइए, आपको गलियां उखड़ी हुई मिलेंगी, सड़कों पर चलना दूभर है।
अध्यक्ष जी, लखनऊ तो राजधानी है और यहाँ पर yogi adityanath स्वयं बैठते हैं, तो यहाँ की हालत इतने ख़राब क्यों है? मतलब मुख्यमंत्री जी यहाँ बैठते हैं तो यहाँ के लोगों की तो सुनवाई जल्दी हो जानी चाहिए।
विगत तीन महीनों से इस प्रदेश की सरकार ने उद्घाटन और शिलान्यास करने का काम शुरू किया है। साढ़े चार वर्षों में कोई काम नहीं किया। चुनाव करीब आते देख करके मुख्यमंत्री जी ने इस तरह उद्घाटन करने का काम शुरू किया है। आप पिछला रिकॉर्ड देख लीजिए, साढ़े चार वर्षों में कहीं भी पूरे प्रदेश में कोई शिलान्यास या उद्घाटन आपको नहीं मिलेगा। सिर्फ चुनावी माहौल को देखते हुए ये लोग जनता को बरगलाने का काम कर रहे हैं, झूठ बोलते हैं। जनता इनके अब असर में आने वाली नहीं है। प्रदेश की जनता माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को देख रही है और समाजवादी पार्टी की सरकार बनाना चाहती है।
आपको क्या लगता है लखनऊ में जो नगर अध्यक्ष हैं आप, तो यहाँ पे जनता की मूलभूत समस्याएं क्या हैं, किन पर विचार करना चाहिए, किन पर सुनवाई की जाए?
जनता की मेन समस्या है महंगाई। आज पूरे प्रदेश देश के अंदर महंगाई सबसे बड़ा मुद्दा है। बेरोजगारी, नौजवान बेरोजगार है। जिस घर का नौजवान बेरोजगार है, माँ बाप बुजुर्ग है, उसके यहाँ रोटी के लाले लगे हुए हैं। महंगाई इतनी चरम सीमा पर है कि सामान्य वर्ग के लोग और गरीब भाई हमारे दो वक्त की रोटी के लिए संघर्ष कर रहे हैं। आप ये देखिए कि डीजल, पेट्रोल, खाने का तेल, चीनी, सारी चीज़ें महंगी हो गई हैं। पिछले पाँच वर्षों में दो से तीन गुना महंगाई इस देश और प्रदेश में बढ़ी है। सरकार पूरी तरह से नाकाम है।
इस पूरे कार्यकाल में आपका अनुभव कैसा रहा?
हमारा अनुभव ये है कि भारतीय जनता पार्टी झूठ बोलने का काम करती है, सिर्फ एक मुद्दे की राजनीति करती है, वह हिंदू मुस्लिम। मंदिर मस्जिद के आगे ये न बढ़ पाए हैं न बढ़ पाएंगे। हमारे नेता सबको जोड़ करके, सारी बिरादरी को, सारे धर्मों को जोड़ करके विकास की बात करते हैं, रोजगार की बात करते हैं, महिलाओं की सुरक्षा की बात करते हैं, किसानों के हित की बात करते हैं। हमारे नेता जैसा नेता पूरे देश में किसी पार्टी के पास नहीं है। आने वाले 2022 में माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी पुनः इस प्रदेश के मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं।
इलेक्शन जब आता है तो सभी पॉलिटिकल पार्टियां जो होती हैं वो लालच का देने का काम करती हैं। प्रियंका गांधी की बात की जाए तो वो कह रही हैं कि महिलाओं को स्कूटी देंगे, फ़ोन देंगे, और योगी जी भी अभी कहने लगे हैं कि वो लैपटॉप देंगे, तो क्या लगता है आपको कि क्या ये लालच नहीं है?
प्रियंका गांधी जी प्रियंका गांधी जी बड़ी नेता हैं, उनके बारे में मैं कुछ नहीं बोलूँगा, लेकिन इतना आपको बता दूं कि माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने अपने कार्यकाल में करके दिखाया है। चाहे वो लैपटॉप हो, कन्या विद्या धन हो, विधवा पेंशन हो, समाजवादी आवास हो, लोहिया आवास, जनेश्वर मिश्रा आवास, तमाम ऐसी योजनाएं राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने अपने कार्यकाल में चला कर दिखाया है, विकास करके दिखाया है। लैपटॉप बांटने में किसी धर्म किसी जाति को देखा नहीं गया, सारे धर्मों को, सारी जातियों को, सारी बिरादरियों को लैपटॉप देने का काम माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष ने किया था।
हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। कैमरा पर्सन संजीव के साथ मैं skandita mishra, Instafeed.